आज का ये एपिसोड समर्पित है उन बड़े लोगों के नाम जिनकी हर छोटी समस्या एक नई मीटिंग को जन देती है यह मिष्यस्ठ्वा करते थे हमडी वो कां अगे उनको तो कंपनी वालों ने निकाल दिया है अच्छा तो उनकी जगह फिर अब यह मिस्टर गंगाराम अच्छा अच्छा गंगाराम के अंदर है हाँ अंदर ही अंदर ही मैं भी सर यह दो केसेज हैं एक तो लेबर की डिमांज के बारे में और दूसरा सर स्टोर से कुछ मटीरियल चोरी हुआ उसके बारे में मीटिंग बलालो सब कमेटी बिठा लो मीटिंग बलालो सब कमेटी बिठा लो थेंकि सर यह क्या आपने तो एमडी की जगह तोता रखा हुँ अंदर भाई अगर हम दस हजाद मन कहाँ पर एमडी रखें फैसला उसने भी यही करना मीटिंग बलालो सब कमेटी बिठा लो फ्लॉप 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 नहीं है? कहाँ? सिर एस्टम साहब मीटिंग में गय है डेप्टी कमिशन से मिला कर देख लें राइज सर डिसीज ऑफिस? सहाब एते है? नहीं कहाँ? सिर डिसीज साहब भी मीटिंग में गय है कमाल है? हर कोई मीटिंग में गया मुझे लगता सारा देश मीटिंग कर रहा इस तरह हमें तो अपनी मीटिंग के लिए टाइम ही नहीं मिलेगा सिर हम तो पिछले 20 दिनों से सभी ऑफिसर्स को रोज कॉन्टेक करते हैं अब कोई देट किसी को सूट नहीं करती तो कोई किसी को लेकिन हमें उको से ओर रहे हुए महीने में एक मीटिंग डिस्टिक अड्मिनिस्टेशन के साथ दुरूर होनी चाहिए हम क्या करें ठीक है सर्, मैं आदे घेंटे तक फिर सब नमबर स्ट्राइक करते हूँ अब क्या फादा, ग्यारा बजे हमने प्लानिंग की मीटिंग रखी होई है आप खुशी नाम से पता करिए उन इंपॉर्टन फाइलों की लिस्ट त्यार होगी है जिने पिछले महीने चुहे कुतर गए थे ओके सर हाँ Mr. Gupta, साहब ने वो सारे फाइलों की लिस्ट मंगवाई है जिने पिछले महीने चुहे कुतर गए थे मैं अभी पता करता हूँ हाजरा जल्दी भीज़वा दीजेगा साहब ने वो सारे केसिस मीटिंग में लिस्कस करने है ठीक खुशिराम जी साहब ने पुछवाया उन फाइलों की लिस्ट तैयार हो गई जिने पिछले महीने चुहे कुतर गया थे अभी नहीं जी लिस्ट अभी तक तैयार नहीं हुई भी साहब ने वो लिस्ट अपने साहब लेकर मीटिंग में जाना है गुपता जी बाई गॉड मेरे पास तो पहनी नहीं है मैंने दस दिन पहले रिकोजिशन दे थी तारा चंद को और बाई गॉड तीन डिमाइंडर भी दे चुका हूँ क्या आप बच्चों वाली बात कर रहे हो खुशिराम जी आप लिस्ट बनाने के लिए अपना परसनल पहने यूज नहीं कर सकते देखे गुपता जी बात उसूल की है जब आफिस हमें यूज करने के लिए पहन देता है तो हम क्यों नहीं इस्तेमाल करें भाई यह असूल की बात आप जाकर साहब को समझाएए वो आपको बला रहे है जाहिए ना वो आपकी बेट कर रहे हैं तो पैड़ी रिलेक्स जा रहा हूं मैं बड़े अफसोस की बात है कि जिन 40 फाइलों को कुतरने में चुहों ने एक दिन लगाया तुम दस दिन में उन फाइलों की लिस्त तेहार ने करते तुमारे से तो चुहे ज़्यादा एफिशेंट है सर जी बाई गॉड चुहों ने फाइले दातों से कुतरी हैं और मुझे लिस्ट बनाने के लिए पैन चाहिए था जी अगर तुमारे पास पैन नहीं था तो किसी दे मांग लेते हैं सर जी बाई गॉड मैंने तारा चान को दस दिन पहले रेकुजिशिशन दी थी जी मुझे समझ नहीं आता तुम हार महीने छे-छे पैन शुकरवाते हो और पूरे महीने में एक भी कागस पर साइन नहीं करते वो पैन जाते गहा है सर भा हमें क्या पता रीटा येस सर तारा चान से कहिए कि एक डिटेर लिस्मना आए पिछले छे मीने में किस-किस मुलाजम ने कितने कितने पैन इशुक रवाए और मिस यूज अफिशल स्टेशनेर पर एक स्पेशल मीटिंग रखवाईए राइट सर येस जी बैठे है जी बात किजिए सर आपकी वाइफ का फोन हाँ क्या है तमीज से बात करो मैं आपकी बीवी बोल रही है स्वारी इससे पहले मैं अपने स्वाडी नेट से बात करना था एक मिनिट आप जाएए मैं बाद में बलाता हम हाँ चलें आप भी हाँ वो दोरा टोन बनलने में देर लगती है न आप अपना पैन निकालिए और एक देट लिखिए हाँ बताईए साथ तारीको दिल्ली में मेरी मौसी की लड़की की शादी है अच्छा अच्छा फिक्स हो गई है हाँ कार्ड अभी आया है आप ऐसे करना साथ तारीको दिल्ली में अपनी कोई मीटिंग रख लेना साथ तारीको हाँ रखवा लूँगा नो प्रावल्म रखवा लूँगा ओके बाई हाई सुझीचा आई चिती आज तो ने बड़ी बेर कर दी मेरी बरतन वाली ने आज बड़ी देर लगा दी मैं तो सोच रही अपनी बरतन साफ करने वाली बदल ही दो क्यों? क्या वो बरतन ठीक से नहीं करते? बरतन तो बहुत बड़िया साफ करती है लेकिन मौले के दूसरी ओरतों के कोई बात ही नहीं करती उसके पास कोई ख़बर ही नहीं होते That time very lucky मेरी बर्तन वाली तो हर एक खर की ख़बर रखती है अच्छा, कितने पैसे लेती है वो 90 रुपए, 40 बर्तनों के और 50 चुगलियों के फिर तो ठीक है कल वो बता रही थी, ये तनीजा है न अपने पडोसी उसका किसी भी वक्त डैवोर्स हो सकता है अच्छा, देखने में तो बड़ा शरीफ लगता है देखने में ही भूला बाला लगता है वैसी उसका चक्कर है अपनी स्टैनों के साथ अच्छा रोज आठ-ठाट बज़े दफतर से घर आता है और सुपह भी जल्दी चला जाता है लेकिन जब वो घर देर से आता था तो मिसस तनेजा ने कभी पूछा ने पूछती थी पैचारी कह देता ओफिस में ज़रूरी मीटिंग है मीटिंग्स? मीटिंग्स तो इनकी भी बहुत होती रहती है तू भी ध्यान रखियो ये मीटिंग्स कईबर बड़ी खतरनाग होती है लेकिन ध्यान क्या? अब मैं दफतर दोड़ना जा सकती हूं इनके साथ ध्यान का मतलब है कि पूछती रहा कर किस चीज की मीटिंग है, किस के साथ है, कहा है, वगयरा वगयरा आइडिया हो जाता है कि मीटिंग जेनूरन है ये फ्रॉड मेरा काम है मीटिंग करवाना, मीटिंग करना कोई भी अफर दिन में कितनी मीटिंग करता है, इससे उसके स्टेटस का पता चलता है वो तो ठीक है, लेकिन वीटिंग की कोई वजय तो होनी चाहिए वजय है, वजय तो बुटी ही है वही तो मैं पूछ रही हूं ऐसा है कि दफ्तर में चूहों ने बहुत सी फाइलें कुतर दिया उसके बारे में हमने एक मीटिंग रखी हुई है चूहों ने फाइलें कुतर दी? ये सोचना तुम्हारा काम नहीं इसलिए हमने मीटिंग रखवाई है ओ गाड़ी आगी मैं चलता हूँ और ब्रेक्फ़स्ट? नहीं नहीं ब्रेकफ़स्ट का टाइम रहा हूँ ये कार में लड़की कौन है? कौन है? ये तो रीटा है, मेरी सेकरेटरी तुम मिली तो ही है इसे ये तुम्हारे साथ तुम्हारे गाड़ी में कैसे? वो, आज इसके पास कन्वेयंस नहीं थी, इसे प्रॉल्म थी तो मेरे साथ मैने कार चली जाएगी ओके, बाई हलो, हाई प्रिती अच्छा क्या? गाड़ी में उनके साथ सेकरेटरी थी? इसी बात का तो मुझे शक है इससे पहले कभी उनके साथ नहीं जाती थी तुने पूछा नहीं, कहां जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं? पूछा था, पता नहीं कह रहे थे कुछ फाइलों को चूहे कुतर गए हैं उसी के बारे में कोई मीटिंग है फाइलों को चूहे? भई, मुझे तो कुछ गड़बर लगती है गड़बर तो मुझे भी लग रही है देख, तू ऐसा कर ओफिस में फोन कर और पूछ की ऐसी कोई मीटिंग है या नहीं मैं दफ्तर फोन करते अच्छी लगोंगे तू ये कहना ही नहीं कि तू बिती बोल रही है कहना कि एक प्रेस रिपोर्टर हूँ और चूहों वाले केस के बारे में पता लगाना है ओके? सर, खुशी राम ने अभी तक उन फाइलों के लिस्ट नहीं बनाई जिने चूहे क उतर गए थे बड़ा लाप्रवाद मी है मैं अभी उसे सस्पेंट करता हूँ अब बैठें, डिक्टेशन ले हाँ ठीक है, आप लिखें दियर खुशी राम दियर सर, दियर खुशी राम मेरे कहल दियर नहीं होना जाहिए आखिर हम उसे सस्पेंट कर रहे है तो अब लिखें तो आप लिखें तो मेरे क्टेशन लेटर आप करने का काफी तजरुबा है ज़ी सर, यहां आने से पहले मैं छे दफतों से सस्पेंट हो चुकी हूँ ताइस गुड फिर तो तुमारे पास कोई ना कोई पुराना सस्पेंशन लेटर भी बढ़ा होगा कोई ना कोई क्यों से मेरे पस तो सारी पड़े है ठीक है फिर आप उन्हें देखे टाइप कर लाएं मैं साइन कर दूँगा राइट सर और सुने यह बात किसी को पतानी चलनी चाहिए कमाल है सर मैं यह थोड़े ना किसी को बताऊंगी कि आपको सस्पेंशन लेटर भी टिक्टेट नहीं करवाना आता मैं वो बात नहीं कर रहा मैं तो यह कह रहा हूँ कि चुहों वाले इंसिडेंट का बाहर किसी को पता नी चलना चाहिए ठीक है सर वरना अख़बार में चपके तो फजूल बदनामी होगी हाँ सर अख़बार वाले तो फिर ख़बर को और भी नमक मिर्च लगा कर चापते हैं बल्कि किसी ख़बार वाले का फोन है तो कहतना कि मैं चुट्टी पर हूँ ठीक है सर जी एलाल जी एलाल हाँ जी मेड़ो देखो मैं जरा अपने बाल ठीक करवाने जा रहे हूँ हाँ तब तक तुम यही बाहर बैठे रहना और फोन का ख्याल रखना जी अगर किसी प्रेस रिपोर्टर का फोन हो तो कह देना सहाब जुट्टी पर हूँ जी और हाँ वो चुहों बात भी किसी को नहीं बता ली है मेडम आप कह रही है तो नहीं बताऊंगा औरना ऐसी बातें पचानी थरा मुश्किल होती है जी कर ट्राइ हालो Is it 383947? हाँ जी बोलिये देखिए मैं प्रेस रिपोर्टर बोल रही हूँ प्रेस रिपोर्टर? हाँ जी बोलिये मुझे पता चला है कि आपके दफतर के कुछ इंपोर्टन फाइलें चुहे कुतर गए जी नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है हमारे दफतर में तो फाइलों का खास ख्याल रखा जाता है यह वही दफतर है न जहां मिस्टर भटी एमडी है जी बिलकुल बिलकुल उनकी आज चुहों के बारे में कोई मीटिंग नहीं थी? जी चुहों के बारे में मीटिंग? मेरा ख्याला आपको किसी ने गलत इत्तिला दी है आप कौन है? जी मैं पी अन जी अलाल और एमडी साब कहा है? जी वो तो चुटी बे गए है और मिस रीटा कहा है? जी वो भी कहीं बार गई है अच्छा तो सुबह मुझ से जूट बोल रहे थे मुझे धोका दे रहे थे मैं इस घर में एक मिनिट भी नहीं रहूंगी सेर हमें पता चला है कि आपकी वीवी घर छोड़कर चली गई सेर ये सच है हाँ नराज होके कुछ दिनों के लिए माई के गई है सेर फिर तो अच पार्टी हो जाए यूँकि अपनी दफ्सर की तो परंपरा है ना सर कि जिसकी वीवी रूटकर माई के जाए वो ट्रीट जरूर देता है ट्रीट भी देते हैं भाई ट्रीट की क्या हवाद है हाँ जी अंकल वो रिश्टदार में तुमारा घर पे होई ये दफ्सर है हाँ जी शाब ऐसे करो कि टीन चर कप चाहे लेके आओ जी और साथ में कचौरी और समोसिफ गारा भी देख लेना जी सर और सुनो जी अलाल वही गुलाब जामन बगारा भी लेते आ ना सहाब की भी बहुत दिनों के बाद भाई के गई है ना जी सर मैं अभी लाया देखो भाई हमारा काम है अपने देश के लिए दफ्तर के लिए अपने काम के लिए हमेशा मीटिंगे करते रहना और इस दुरान अगर हमारे बीवी बच्चे भी हमें छोड़के चले जाएं हमें घबराना नहीं चाहिए बिलकुल सर और आपको याद होगा कि आज की मीटिंग हमने इसलिए बुलाई है कि उन फाइलों का क्या करना है जिने पिछले मीने चुह कुतर गए थे सर एक्चुली सारी गलती खुशी राम की थी वो सब VIP कैसिस थे और खुशी रामने वो फाइल्स आम फाइल्स में रख दी और आम फाइल्स में तो आपको मालूम है सर चुहे आम गूमते हैं एक तो अपने देश के चुहे बड़े आना जूके ड़ेड़ है वी आईपी की फाइलों को बचानते ही नहीं सर हमें इन चुहों का भी कोई न कोई पर्मानेंट इलाज करना चाहिए हम ऐसा करते हैं कि मिस्टर जैन की और आपकी एक सब कमेटी बना देते हैं आप मार्कर स्टडी करिए कि वहां चुहें पकड़ने के कौन-कौन से यह अंतरुबलब्द है और एक महीने के अंदर अपनी रिपोर्ट दें सर ये चुहों के पिंच्रे खरीदने भी हैं ना उसके लिए हम एक अलग सब कमेटी बनाएंगे आप चाहे सो कमेटी बनाएं चाहे 200 सब कमेटी बनाएं मुझे क्या मुझे तो ये पता कि छे महीने हो गये मुझे स्टील का गुटाय प्लाई के हुए चौधरी साब आप मुझे पर क्यों गुशा हो रहे हैं मैंने तो आपका केस भेजा था उपर साब ने लिख दिया के पहले उन फाइलों का निप्टारा किया जाए जिने चूहे कोतर गये है हाँ तो ठीक है आप मेरी फाइल में बापिस कर दें मैं भी अपनी फाइल चूहों सो कोतर वाके ले आता हूँ आप साब से बात कर ले हो सकता है ऐसे ही मान जाए अरे आप मुझे मेरी फाइल देंगे तब ही तो बात करूँगा ना फाइल तो फिर आपकी धूलनी पड़ेगी पता नहीं कहां रखी गई है रखी तो आप हीने ना चौधरी साब तीन कमरे भरे पड़े हैं पैनिंग फाइल से अब पता नहीं कहां mix-up होगी होगी कुछ भी हो बेटी तुझे चोटी-चोटी बातों पे घर नहीं छोड़ना चाहिए लेकिन क्यों बेटी बार-बार घर छोड़ने से घर छोड़ने की value खत्म हो जाती है मामा उन्होंने जान बूच के मेरे से जूट बोला मेरे सामनी उस रीटा के साथ बैटके कार में गए और उस दिन उनकी कोई meeting भी नहीं थी अरे बेटी ये उनके तरीके होते हैं जान बूच के चिड़ाने के तुम्हें ऐसी बातों में कभी नहीं आना चाहिए लेकिन मामा शक तो हो ही जाता है ना अच्छा अच्छा गबरा नहीं मैं दफ्तर से सारी बात का पता निकला लूँगी कि वहां कोई meeting होती भी है जा नहीं सर मैं जितनी बार आपसे मिलने हैं वो आपकी कोईनों को meeting चल रही होती है और आज अगर आप मिल गए हैं तो फाइल नहीं मिल रही सर क्या करें भाई अंदर फाइलों के धेर लगे हो हैं एक फाइल को हिलाएं तो सारी फाइले किरने का खत्रा है लेकिन हम क्या करें सर हमने बैंक से लोन लिया हुए मशिनरी लगा रखिया है है एवी इंट्रस्ट पढ़ रहे हैं और यहां स्टील का कोटा एलोटी नहीं हो भाई भेजा तो है जियालाल को शायद धून लाए फाइल आप तब तक प्रात्ना करिए प्रात्ना में बड़ी शक्ति है मिस्टर चौधरी भागवान ने चाहा तो आपकी फाइल जरूर मिलेगी सर शर शर जियालाल फाइले डूड रहा था तो सारी फाइल उसके सर परान पड़ी सर और वो भी होश हो गया सर आप अम्बूलेंस के फोन करें उसे होस्पिटल लेकर चले मैं रहा हो भी जी सर अबस्तर चौधरी देखा आपने ये साब आपकी वजास हुआ है ना आप फाइल निकलवाने की जल्दी गटे ना ये एक्सिडेंट उता पटी साब ने सब्सक्राइब साब का फोन बात किजए को गूंशी गूंशी शिकायत आ रही है कि नो सर घूह फाइलें से में एक आज़नी फाइल के नीचे दब गया है गा किसी को आपने डिल्ק कर दिया है यह हो के रहा है आपके ओफिस में सार आप घबराए ना हम आज ही एमर्जनसी मीटिंग कॉल करते हैं हर महीने आप लोग सेक्ड़ों मीटिंग करते हैं कि रिजल्ट किसी का नहीं निकलता है का रिजल्ट तो रिजल्ट तो निकलता है यह सर शट आप मैं परसों आ अब दफ्तर से सब पता करवा लिया है और वो चुहों वाली बाद भी सची है हाँ जस्पाल की किसी ने शिकायत किया है कि वो दफ्तर सारा दिन मीटिंगे करता रहता है चेर्मन सब खुद स्कीन कोरी के लिए आ रहे हैं पर ममो मुझे गल्दी कैसे लगी अरे बेटी यकीन हो तो खुद किसी दिन दफ्तर जाकर देख लेना कि वो कितना विज़ी आदमी है आज की मीटिंग हमने सिर्फ इस लिए रखवाई है कि परसों जो चेर्मन के साथ मीटिंग है उसकी तैयारी कैसे करनी है और किन किन चीज़ों का खास जिहान रखना है सर चेर्मन साथ परसों कितने वज़ तक पहुंच जाएंगे परसों नहीं भी वो कल रात थाड़े आट पर जा रहे हैं आपने रात की डिनर का और सुबा के ब्रेकफास्ट का अर्रेंजमेंट करना है ठीक है सर और सर वो जो कल मीटिंग के लिए चाय आएगी वो यहीं है या बाहर से मंगवानी है गुड कोस्टन ऐसा करेंगे ही चाय तो हम यहीं बनवा लेंगे समूसे और गुलाब जान बाहर से मंगवा लेंगे अब मैं आपको ज़रा सिटिंग प्लान समझा दूँ यहां सेंटर में बैठेंगे चेर्मेन साथ यहां मिस्टर जैंग और उनके साथ मिस्टर हुजा यहां गौतम जी हो ज़गे उनके साथ मैं इज़। चार आपको रेड़ पॉइंट दिखाई देडेर जहां एहां हम रखेंगे गुलाब जान और यह जो चार ब्लूफ हम देख लें कि दफ्तर में कौन-कौन से फाइलें फाल तुपड़ी हुई हैं कहीं चेर्मन साफ फाइलें रेखने ना जाए हैं ठीक चलिए मुझे समझने आती कि आपने इतनी पुरानी फाइलें रखी के हुई हैं सर्फा रिकॉर्ड से एक मिस्टर गुपता आपने पिछले दस साल से एक भी फाइल को खोल के देखा हैं सर मुझे अभी नौ साल ही हुए हैं फिर आप इन सा फाइलों के एक लिस्ट त्यार करें और जिस रिकॉर्ड की पिछले दस साल से कोई जरूरत नहीं पड़ी उसे अब डिस्ट्रॉय कर दें ज पूरा द्यान रखना है जिस से चेर्में साब आगे अगा गुद्मारी अव्रीपटी सारी मैं लेट हो गया पिछले हफ्ते मेरी दाइंतांका मसल बूल हो गया था आज सुबा सुबास में दर्श शुरू हो गया सब मसल दर्द के लिए मेरे पास बहुत बढ़ीया देशी दवा है सर अगर उसकी पेस्ट बनाकर एक बार आप उसे मल लें आपको इतना रलीफ मेलेगा इतना रलीफ मेलेगा आपका दिल करेगा कि आपकी डूसरी टांग में दर्दोर आप दवा लगाएं सर आपने कभी तेल में हल्ली गरम करके ट्राइ कि है अच्छली मेरी मदर एक बार ऐसी ही प्राब्लम होगी थी सर और सर यहां रेल्वे कॉलोनी में प्रेमसिन नाव का आदमी मालिश बाग बढ़िया करता है सर वो कोई नस्ट बाता है एक बार तो चीखें निगल जाती है लेकिन आराम आजाता है मिसु कुप्ता आप मिनिट सब मीटिंग रिकॉ अपने इंडर देदी थी ना वे तो सुब़ ही अंधर भीज़वा दे थी अ तो थैंकि मैडम अब देखा हूं अ अब देखाओ जी परमीट कैसे में देते हैं है अ हैलो मिस्स भर्ति का है मिस्टर बढटि का है वे तो मीटिंग मेरे है आपको य先ए मिस्टर बढ़ि मेरे म उन्हीं के साथ तो हमारे चेर्मेन साथ की मीटिंग है लोग खोद ही देख लो ये मीटिंग ही तो है और तू के सोच रही है ये पिक्निक मना रहे है चल गर चल पगली करें आप लोग चाय पीएगे लो थैंक्स हम चल करेंगे ओके बाइ से यू ये भगवान मुझे माफ करना मैंने सुनीता की बातों में आकर एक ऐसे दीवता समान आदमी पर शर्क किया जो देश की उन्निती के लिए सारा दिन सिवा मीटिंग्स के कुछ नहीं करता सुरी सर ये खास किसम का पिंजरे है सर सर इस पिंजरे से हम अटे टाइम सौ सो ग्राम के तीन चुहे पकर रखते हैं सर तीन तो फिर आपने ये स्कीम इंप्लिमेंट क्यों नहीं कियागी सर हमारी जो सब कमेटी ती उसे शब पढ़ गया कहीं ये पिंजरे मिस्यूज नहीं हो जाए क्या मतलब सर उनका मतलब ये था के कहीं स्टाफ मेंबर्स पिंजरे घर ना ले जाएं अपने परसनल चुहे पकड़ने के लिए तो फिर उसका आल्टरनेटिव क्या आगा सर हम बिली रख सकते हैं बिली मिस्यूज नहीं हो सकती हाँ स्केम तो बोरे ने आगे मिस्टर गुपता आप मिनुट्स और मीटिंग रिगार्ड कर रहे हैं ना यस सर गुड एक्स्कूजी मेडम मैडम जी मीटिंग और कितनी तर चलेगी खत्मी होने वाली है बस आपको क्या काम है मैं प्रेस्ट रपोर्टर हूँ मीटिंग के बार में पता करना था कि क्या डिसेशन हो रहे है वेल अके लगता है मीटिंग ही खत्म हो गई मैं सर आगे एसकुज में सर सर को इंपॉर्टन डिसेशन हुआ हाई तो कमाल हो गया एक डेट फिक्स हो गी है कभी तो आएगी जब बेमत लब के मसलों को मीटिंग में न धकेला जाएगा जब छोटी सीख मीटिंग को लंबा न खेंचा जाएगा जब सब मिल फैसला ले लेंगे कोई फाइल न पेंडिंग रह जाएगी वो मीटिंग कभी तो आएगी वो मीटिंग कभी तो आएगी वो मीटिंग कभी तो आएगी वो मीटिंग मीटिंग वो मीटिंग वो झाल मीटिंग वो मीट क ine वो अपर बदो नवाई भायो चाहई झाल